दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका कैरियर प्लस चैनल में। और आपके लिए खुशखबरी आ चुकी है, आप यहाँ पे देख सकते हैं और बताया गया इसमें जो है कि मुख्यमंत्री जी ने आदेश कर दिए गए हैं। यहाँ पे जो सरकारी डॉक्टर जो है पैंसठ साल की उम्र में जो है वो रिटायरमेंट होंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो सेवानिवृत्त होंगे, यहाँ पे आप ये देख सकते हैं पूरी यहाँ पे जो है सरकारी डॉक्टर के लिए खुशखबरी आ चुकी है। पैंसठ वर्ष की उम्र में ही ये रिटायरमेंट होंगे। पहले साठ साल की उम्र में कर्मचारी होते थे एडिट कॉलेज वाले बासठ में, अब ये जो है पैंसठ साल में जो है रिटायरमेंट होंगे। और नेक्स्ट अपडेट की और यहाँ पर बात करेंगे, इसमें जो है कि इलाहाबाद विश्वविद्यालय की जो है स्नातक पाठ्यक्रम में जो प्रवेश के लिए जो है ऑनलाइन पंजीकरण शुरू हो चुके हैं। इसमें क्या है, सत्रह दिन तक चलेंगी पंजीकरण प्रक्रिया। अट्ठाईस जुलाई के जो है अंतिम तिथि है इसकी, आप इसमें आवेदन कर कर दीजिएगा। इसमें टेंथ क्लास की, ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट, आय, जाति, निवास पूरी पीडीएफ बना के जो है आप कर सकते हैं। यहाँ पे तीन सौ रुपये शुल्क लगेगा इसमें। नेक्स्ट अपडेट की यहाँ पर बात करेंगे, इसमें जो है शिक्षा निदेशालय ने जो है चयन बोर्ड से मांगा प्रतीक्षा सूची का विवरण। यहाँ पे देखेंगे टीजीटी पीजीटी 2021 की जो प्रतीक्षा सूची की चयनितों की जो सत्रह सौ होगी काउंसलिंग, तो यहाँ पे जो सत्रह को जो है काउंसलिंग कराई जाएगी। और यहाँ पे जो है उत्तर प्रदेश माध्यमिक सेवा चयन बोर्ड में जो प्रति वेटिंग लिस्ट को जो है वो मांगा गया विवरण। और आपके लिए खुशखबरी आ चुकी है कि डीएलएड में जो तीन बार फेल अभ्यर्थियों को बड़ी राहत। इसमें क्या हाई कोर्ट ने सभी याचकाओं को जो है परीक्षा में बैठने का अंतिम अतिरिक्त जो है मौका दिया गया निर्देश, ठीक है। तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने जो है डीएलएड बीटीसी में जो है इसके लिए बता दिया गया कुछ सेमेस्टर में जो है अगर कोई फेल भी होता तब भी कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। तो डीएलएड में जो है एक बार सुन लीजिएगा कान खोल के, यहाँ पर सुन सकते हैं तीन बार अगर आप फेल भी हो चुके तब भी कोई दिक्कत नहीं है, आराम से फॉर्म भरिएगा और पेपर दीजिएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नेक्स्ट अपडेट की यहाँ पर बात करेंगे, इसमें जो है सी ए पी एफ सिपाही भर्ती का सत्रह से मेडिकल प्रवेश पत्र जारी कर दिए गए। सेंट्रल आर्म्स पुलिस फोर्स के अंतर्गत सी ए पी एफ के अंतर्गत जो है दो हज़ार बाईस के अभ्यर्थियों के जो है फिर प्रमाण पत्रों की जांच शुरू हो चुकी है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो है बता दिया गया है कि जो जो है केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के अंतर्गत जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन स्टार्ट हो चुका है ये। नेक्स्ट अपडेट की यहाँ पर बात करेंगे, इसमें जो कि माध्यमिक संस्कृत स्कूलों में 30 प्रतिशत पाठ्यक्रम होगा कम। तो यहाँ पे देख सकते हैं हिंदी, अंग्रेजी, विज्ञान व गणित के जो है कोर्स घटाया गया। चार, इसमें चार डिप्लोमा कोर्स भी संस्कृत और इसमें प्रतिबोध कर दिए गए हैं। तो कहने मतलब क्या है, यहाँ पर जो है ये कोर्स घटा दिया गया है। संस्कृत स्कूलों के अंतर्गत कम से कम जो तीस परसेंट जो सिलेबस को जो है वो कम कर दिया गया है ये। और इस समय बहुत बड़ी खुशखबरी निकल के आ रही है, आप ये देख सकते हैं यहाँ पे जो है नगर पंचायतों में तीन सौ पचपन पदों पर होगी सीधी भर्ती, ठीक है। तो सीधी सी बात क्या है, इसमें नगर पंचायत के अंतर्गत जो है कि इसमें जो है ईओ के पदों पर तो तीन सौ पदों पर पदों पर भर्ती होगी। तो यहाँ पे आप ये देख सकते हैं, यहाँ पे जो ईओ का मतलब यहाँ पे अधिशासी अधिकारियों से संबंधित है, स्थायी जो है अधिशासी अधिकारियों की भर्ती होगी और तीन सौ पचपन पदों पर, वो भी किसके द्वारा, यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा कराई जाएगी। यहाँ पे यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा ही होगा, ठीक है। यहाँ अगर नहीं समझ में आ रहा तो नीचे कॉर्नर में यहाँ पे ये देख, देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है ये, है ना।
नेक्स्ट अपडेट कर फिर बात करेंगे इसमें जो पच्चीस हज़ार से अधिक जो है नियोजित शिक्षकों ने भी किया आज इसमें आवेदन। क्या मतलब क्या बिहार भर्ती में आपने देखा होगा कि पच्चीस हज़ार से ज़्यादा जो है लोग बार हैं, फिर भी उन्होंने आवेदन किया हुआ परमानेंट होते हुए भी, तो यहाँ पर बढ़ सकती है यह संख्या। आवेदकों को जो है बचे हैं तीन दिन। शिक्षकों नियुक्तियों में जो है एक बटा निगेटिव मार्किंग भी है। तो कहने का मतलब क्या है, जो पहले से गवर्नमेंट टीचर हैं उन्होंने भी आवेदन किया, कम से कम पच्चीस हज़ार ऐसे आवेदन आए हैं जो पहले से परमानेंट टीचर यहाँ पे जो है आप इसमें नियोजित हैं, ठीक है। और नेक्स्ट अपडेट की बात करेंगे इसमें जो कि राजकीय इंटर कॉलेज में प्रधानाचार्य के जो है चवालीस पदों पर फीसदी पद रिक्त हैं। कहने मतलब क्या राजकीय इंटर कॉलेज में चवालीस परसेंट पद जो है वो रिक्त हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं दस हज़ार से अधिक जो हैं पद खाली हैं। शासन के स्तर से फंसी भर्तियाँ, आयोग जारी नहीं कर पा रहा विज्ञापन। तो यहाँ पे जब आयोग विज्ञापन जारी नहीं कर पा रहा है तो आप समझ सकते हैं कि दस हज़ार से अधिक जो है पद इसमें रिक्त हैं। ये नेक्स्ट अपडेट की ओर यहाँ पर बात करेंगे इसमें जो शिक्षकों के जो है सेवेंटी नाइन पदों पर नहीं मिले दावेदार। तो यहाँ पे देख सकते हैं सूबे के जो सहायता प्राप्त जो है माध्यमिक स्कूलों में जो है दो शिक्षक भर्तियों में चयन के जो बाद भी जो है कार्यभार ग्रहण नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे सोलह जो है अठारह सोलह जो भी हैं, तो यहाँ पे जो है सेवेंटी नाइन पदों पर एक भी दावेदार नहीं आया, ठीक है। तो सीधी सी बात क्या, एक तरफ लोगों को नौकरियाँ नहीं है और यहाँ पर नौकरियाँ होते हुए भी एक भी दावेदार नहीं है सेवेंटी नाइन पदों पर। यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर टीजीटी पीजीटी काउंसलिंग चल रही है और काउंसलिंग के बाद भी बुला रहे हैं लोग और नहीं जा रहे हैं क्योंकि इनका चयन दूसरी जगह पे हो चुका, इसलिए। नेक्स्ट अपडेट की ओर बात करेंगे इसमें जो कि इलाहाबाद विश्वविद्यालय में यूजी प्रवेश के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुके हैं। सीयूईटी में जो है इलाहाबाद विश्वविद्यालय का विकल्प भरने को ही करा सकेंगे इसमें पाठ्यक्रम यहाँ पे अट्ठाईस जुलाई तक, जिसमें रजिस्ट्रेशन के बाद खुलेंगी यहाँ पे खिड़कियाँ। और ये चर्चा का विषय बना हुआ सोशल मीडिया पर छाए पड़े दोनों जने। आलोक को जो है रास्ते से हटाना चाहती थी ज्योति, कहानी ख़त्म कर देते हैं इसकी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है बताया गया पढ़ाई लिखाई बाढ़ में गई, पढ़ाई लिखाने से कोई फ़ायदा नहीं है। और यहाँ पे ये है अलग अलग समाचार पत्रों के माध्यम से जो ये खबरें आ रही हैं ये। और यहाँ पर भी आप ये देख सकते हैं यहाँ पर जो है कि जो महिला पीसीएस अफसर जो है ज्योति मौर्य के पति जो है इसमें बताया गया है, इसमें विवादों घेरे में मनीष दुबे जो है पहले से ही एक बार विवादों में घेरे में फंस चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं महिला कांस्टेबल ने उनके साथ छेड़खानी का आरोप लगाया था। यहाँ पे आप आप ये देख लीजिएगा। यहाँ पर भी आप ये देख, देख सकते हैं अमरोहा की बात चल रही है, अमरोहा की, ठीक है। ये नेक्स्ट अपडेट की ओर यहाँ पर बात करेंगे इसमें जो है सी यू ई टी के जो है दो सौ तीस सवाल गलत मेरिट पर असर पड़ेगा। सही बात है, दो सौ तीस सवालों की मेरिट कम जाएगी, अब यहाँ पे जो असर इसके अंदर पड़ने वाला है।
नेक्स्ट अपडेट की ओर है बात करेंगे, इसमें सैकड़ों पद जो हैं वो खाली पद भी है, इसमें कर दिए थोक के भाव तबादले के, मतलब कि सैकड़ों पद खाली और थोक के भाव इनके जो है इन्होंने जो है ट्रांसफ़र कर दिए हैं। ऐसा ट्रांसफ़र नहीं करना चाहिए था। यहाँ पे प्रदेश की जो सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में ऑफलाइन हस्तांतरण विभागीय अधिकारियों का जो है खेल चल रहा था, तो इसलिए ऑनलाइन इसमें तबादले कर दिए थोक के भाव। अलग अलग समाचार पत्रों के माध्यम से मैं आपको दिखा रहा हूँ। शिक्षकों के 79 पदों पर कोई दावेदार नहीं, यहाँ पे आप भी देख, देख सकते हैं ये। और आपने जो है गाजीपुर का नाम सुना ही होगा, वहाँ पर ये जो है एडेड कॉलेज के अंतर्गत जो चपरासी भर्ती निकाली गई थी, इंटरव्यू शेड्यूल जारी कर दिया गया है। यहाँ पर ये यहाँ पे आप इसे 17 और 18 जुलाई को इसमें इंटरव्यू कराया जाएगा। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि no T A D A B will be paid for attending interview. Interview के लिए यदि आप अटेंड होने जा रहे हैं तो कोई टी ए डी ए आपको नहीं मिलेगा, मतलब वाहन भत्ता, खाने पीने कुछ नहीं मिलेगा। Date and time schedule for document verification and interview, मतलब जब है इंटरव्यू आपका होगा तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद ही होगा। हाई स्कूल इंटर की मार्कशीट आपने लगाई तो फर्जी तो नहीं है कहीं पे, वो चेक करी जाएगी, उसके बाद ही आपको इंटरव्यू होगा। यहाँ पे लिखा हुआ कि interview will followed after verification of document, document के वेरिफिकेशन के बाद ही होगा। यहाँ पे सीरियल दे रखा है, साढ़े आठ बजे से एक से लेके बाईस तक होगा और साढ़े बारह बजे से लेके जो है तेईस तक होगा। गाजीपुर का नाम सुना ही होगा, वहाँ से इंटरव्यू का शेड्यूल जारी कर दिया गया ये। और जो सबसे अच्छी बात यह है, यहाँ पर जो प्रिंसिपल के नाम है यहाँ पर भी दे रखा है, ठीक है, के वाई इंगल्स के प्रिंसिपल हैं, यहाँ पर ये सिग्नेचर आप अधिकारी आप जानते हैं सभी जो अधिकारी जो है इस यहाँ पे ग्रीन पेन से सिग्नेचर करते हैं। इंटरव्यू शेड्यूल यहाँ पे जो है वो जारी कर दिया गया है, ठीक है। तो यदि आपका कोई कमेंट है, आपका कोई डाउट है तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई हंड्रेड परसेंट कर दूंगा। पर वीडियो को भैया लाइक भी कर दीजिएगा। तो please subscribe my YouTube channel career plus. Thank you very much.